नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Ultimate knowledge पर। दोस्तों, अगर आप लोग भी अपनी लाइफ में गंदी फिल्मों को देखते हैं तो आज ही आप लोग अपनी इस गंदी आदत को बंद कर दें, क्योंकि ये गंदी आदत आपके शरीर और आपके दिमाग के लिए इतनी ज़्यादा नुकसानदेह है कि इसकी आप लोग कल्पना भी नहीं कर सकते। दोस्तों, आजकल के युग को डिजिटल युग माना जाता है। आजकल हर किसी इंसान की पहुँच टीवी और मोबाइल तक है। टीवी और मोबाइल पर जहाँ भी एक हल्का सा हॉट एड देखा नहीं कि वहाँ पर आजकल के युवा एकदम से ही उत्तेजना से भर जाते हैं और लग जाते हैं अपने नीचे के गिटार को बजाने, और जिसके कारण से वो अपने शरीर और दिमाग को इस हद तक खोखला कर रहे हैं कि जिसका शायद वो लोग कभी अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। कुछ एक्सपर्ट की माने तो आपके शरीर से वीर्य का निकलना एक नॉर्मल सी बात है, इससे आपके शरीर को कोई भी दिक्कत नहीं होती। एमबीबीएस की पढ़ाई में एक चैप्टर आता है फॉर्ट साइकोलॉजी, इसके अनुसार ऐसा माना जाता है कि अगर इंसान अपने शरीर में वीर्य को ज़्यादा दिनों तक स्टोर करके रखता है तो ऐसा करने से इंसान को प्रोटेस्ट कैंसर हो सकता है। एमबीबीएस की इस पढ़ाई के अनुसार शरीर से वीर्य का निकलना एक नॉर्मल सी बात है और इससे इंसानी शरीर को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन क्या ये बात पूरी तरह से सच है या फिर इसके पीछे कोई और कारण है? दोस्तों, आप सब लोग भारत की संत परंपरा के बारे में तो बहुत अच्छे से जानते ही होंगे, जिसमें ब्रह्मचर्य का पालन करना सिखाया जाता है। इसमें यह बताया जाता है कि इंसान को कभी भी बिना मतलब के अपने शरीर से वीर्य को बाहर नहीं निकालना चाहिए, क्योंकि वीर्य शरीर की ऊर्जा होती है। अगर इंसान इस ऊर्जा को बेकार मतलब में ही नष्ट करता है तो इसका इंसानी शरीर पर कई प्रकार का दुष्प्रभाव देखा जाता है। दोस्तों, अब सवाल ये उठता है कि क्या हमारे संतों को इस बारे में नहीं पता था कि अगर शरीर के अंदर वीर्य को स्टोर करके रखा जाए तो इससे प्रोटेस्ट कैंसर हो सकता है। दोस्तों, इस बारे में एक बार सोच के जरूर देखिए। और आज तक दुनिया में इस बात का कोई भी साइंटिफिक एविडेंस नहीं मिला है कि शरीर के अंदर वीर्य को रखने से प्रोटेस्ट कैंसर होता है। ये सिर्फ और सिर्फ एक प्रकार का भ्रम है और इस भ्रम के कारण आज दुनिया भर के ज़्यादातर युवा अपने शरीर से थोड़ी सी उत्तेजना में ही वीर्य को बाहर निकालने लगे हैं, जिसका परिणाम उनके शरीर पर कई तरह के दुष्परिणामों के रूप में देखा जाता है। इस गंदी लत के कारण आज इंसानों ने अपने शरीर की पूरी तरह से दुर्गति कर ली है। दोस्तों, आज सिर्फ 18 से लेकर के 20 या 22 साल के युवा ही नहीं, बल्कि 30, 40, 50 साल तक की उम्र के लोग भी अपने हाथों में मोबाइल लेकर के अपने नीचे का गिटार बजाना शुरू कर देते हैं। चाहे वो कुंवारा हो या फिर शादीशुदा, लड़का हो या लड़की, इस बात से कोई भी फर्क नहीं पड़ता। आजकल हर इंसान इस उत्तेजना में अपने शरीर को सिर्फ और सिर्फ खोखला कर रहा है। अब सवाल ये उठता है कि आखिरकार आजकल के युवा इतनी गंदी लत में कैसे फंस गए? तो दोस्तों, इसके लिए आप लोगों को थोड़ा सा पीछे जाना होगा और ध्यान देना होगा अपने बचपन पर। आज से लगभग 15 या 20 साल पहले जब आप लोग बच्चे थे तब आप लोगों के पास शायद खेलने के लिए मोबाइल नहीं हुआ करता था। तब आप लोग खेलने के लिए बाहर जाते थे और बाहर की गतिविधियों में ज़्यादा संलग्न रहते थे, जिसके कारण से आपका दिमाग इन सब चीज़ों की ओर नहीं जाता था। लेकिन आजकल बच्चे बच्चे की पहुंच इंटरनेट तक पहुंच चुकी है और आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि आजकल इंटरनेट पर कैसी कैसी चीज़ें उपलब्ध हैं। इस बात को तो आप सब लोग अच्छे से जानते ही होंगे कि जैसे जैसे इंसान की उम्र बढ़ती है वैसे वैसे उसके शरीर में हार्मोन चेंजेस होने लगते हैं, जिसके कारण से इंसान अपोजिट सेक्स की ओर प्रभावित होता है और इंटरनेट मोबाइल की पहुंच के कारण आज ये चीज़ें बहुत तेज़ी से युवाओं के पास पहुंच रही है। और जैसे ही युवा अपोजिट सेक्स की ओर प्रभावित होते हैं, मोबाइल उनके अपोजिट सेक्स की आपूर्ति को पूरी तरह से पूरा कर देता है। धीरे धीरे इंसान इसमें इतना घिर जाता है कि ये इसकी डेली की ज़रूरत बनने लगती है, जिसके कारण से थोड़ी सी उत्तेजना होने पर ही आजकल के युवा अपने गिटार को बजाने लगते हैं और धीरे धीरे वो अपने हाथों से ही अपने शरीर को खोखला करने लगते हैं। वीर्य को शरीर की ऊर्जा माना जाता है। इससे आपके दिमाग को शक्ति मिलती है, आपका कंसंट्रेशन लेवल बहुत अच्छा रहता है, आपकी मेमोरी बहुत ज़्यादा शार्प होती है। कुल मिलाकर के कहा जाए तो ये आपके शरीर की मुख्य ऊर्जा है, जिसे आप लोग डेली यूं ही नालियों में बहा देते हैं। दोस्तों, एक स्वस्थ वीर्य को बनने में लगभग 30 से लेकर के 40 दिनों का समय लगता है, लेकिन जब आप लोग गंदी आदत में फंस करके अपना गिटार डेली बजाने लगते हैं तब ऐसा करने से आपका वीर्य डेली बाहर आता है और धीरे-धीरे आपका वीर्य बहुत पतला होने लगता है, जिसके कारण से आपका स्वभाव काफ़ी चिड़चिड़ा होने लगता है, आपके बाल समय से पहले ही सफ़ेद होने लगते हैं। कुल मिलाकर के कहा जाए तो आपकी उम्र पर आपकी उम्र से ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलता है। इससे न सिर्फ आपका दिमाग खोखला होता है बल्कि आप लोगों का कंसंट्रेशन और आपकी मेमोरी पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाती है। जिन लोगों को अपनी लाइफ में डेली गिटार बजाने की आदत होती है, ऐसे लोग शादी के बाद अपनी पार्टनर को संतुष्ट नहीं कर पाते। ऐसे लोगों को अपनी लाइफ में बच्चा कंसीव करने में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि लोग इसके दुष्परिणामों के बारे में नहीं जानते, ज़्यादातर लोग इसके दुष्परिणामों के बारे में बहुत अच्छे से जानते हैं, लेकिन वो लोग अपनी इस गंदी लत में इतना ज़्यादा डूब जाते हैं कि इसे चाहकर भी नहीं छोड़ पाते। लेकिन अगर आप लोग इसे छोड़ना चाहते हैं तो हार मत मानिए, क्योंकि अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग आप लोगों को बताने वाले हैं एक ऐसा तरीका जिसे आप लोग अपना करके इस गंदी लत से 100% बाहर आ सकते हैं। यकीन मानिए, अगर आप लोग इस काम को कर लेते हैं तब आपकी लाइफ पूरी तरह से चेंज हो जाएगी। आप अपने शरीर में एक नई ऊर्जा और नई चेतना का अनुभव करेंगे।
आपको ऐसा लगेगा कि आपकी कंसंट्रेशन और मेमोरी पावर पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर हो गई है। आपके चेहरे की चमक पहले के मुकाबले कई गुना बढ़ गई है। दोस्तों, आप सब लोगों ने भी देखा होगा कि जो लोग अपनी लाइफ में ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं उन लोगों की पर्सनैलिटी आम लोगों के मुकाबले पूरी तरह से अलग होती है। उन लोगों के चेहरे की चमक दूसरे लोगों के मुकाबले कई गुना ज़्यादा होती है। अगर कुल मिलाकर के कहा जाए तो उनकी पर्सनैलिटी का प्रभाव देख करके अच्छे अच्छे लोग काफ़ी दंग रह जाते हैं। दोस्तों, आप लोगों को भी आपकी लाइफ में 40 दिनों तक ब्रह्मचर्य का पालन करना होगा, लेकिन इस ब्रह्मचर्य के पालन करने से पहले आप लोगों को खुद से एक संकल्प लेना होगा, खुद से एक प्रॉमिस करना होगा कि चाहे जो कुछ भी हो जाए आप लोग हर हाल में और हर कीमत में इस संकल्प को पूरा करेंगे। हिंदू धर्मशास्त्र और पुराणों में इंसान के शरीर में मौजूद सात चक्रों का वर्णन मिलता है, जिनके बारे में ये कहा जाता है कि ये इंसान के शरीर में शक्ति का केंद्र होते हैं। अगर कोई भी इंसान इन सातों चक्रों को जागृत कर लेता है तो वो अपने जीवन में अपार शक्तियों का स्वामी होता है। दोस्तों, आप लोगों को जान करके हैरानी होगी कि इनमें सबसे पहले चक्र की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ से आप लोग उत्तेजना को महसूस करते हैं, लेकिन अफसोस आप लोग उत्तेजना में आकर के उस शरीर की शक्ति को बाहर निकाल लेते हैं, जिसके कारण से उस शक्ति की ऊर्जा आपके दिमाग तक नहीं पहुंच पाती। इस 40 दिनों के संकल्प में सबसे पहली शर्त यही है कि आप लोगों को खुद से ये प्रॉमिस करना होगा कि इन 40 दिनों में आप लोग भूल कर भी अपने शरीर से खुद से कभी भी वीर्य को बाहर नहीं निकालेंगे। दोस्तों, जैसे ही आप लोग सुबह उठते हैं वैसे ही आप लोग उठ करके अपने बिस्तर पर आलती पालथी मार करके बैठ जाए और अपनी आंखें बंद करके अपने सांसों को अनुभव करें और इस चीज़ को महसूस करें कि आपकी ऊर्जा आपके पहले चक्र से होते हुए आपके दिमाग तक पहुंच रही है। जब आप लोग अपने अंदर इस चीज़ को अनुभव करने की कोशिश करेंगे तब आप लोग देखेंगे कि आपके अंदर एक नई शक्ति और नई ऊर्जा का जन्म होने लगेगा। इसके बाद चाहें तो आप लोग थोड़ी देर योगा और प्राणायाम भी कर सकते हैं। ऐसा करने से भी आपका मन शांत होगा और आपके शरीर को एक नई ऊर्जा और नई चेतना की अनुभूति होगी। इसके बाद आप लोगों को स्नान करके कम से कम 30 मिनट तक मेडिटेशन म्यूजिक सुनना होगा। इंटरनेट पर बहुत से ऐसे मेडिटेशन म्यूजिक मिल जाएंगे जो कि आप लोगों को अच्छे लगेंगे। आप लोग अपनी पसंद के हिसाब से कोई सा भी मेडिटेशन म्यूजिक सुन सकते हैं। दोस्तों, इन 40 दिनों में आप लोगों का मन कई बार ऐसा करेगा कि एक बार क्यों ना फिर से उसी गिटार को बजा लिया जाए, लेकिन ध्यान रखें भूल कर भी इस संकल्प को तोड़े नहीं। दोस्तों, आप लोग अपने मोबाइल के प्रयोग को बिल्कुल ही सीमित कर दें। मोबाइल सिर्फ और सिर्फ बात करने के लिए ही प्रयोग करें। आप लोग चाहें तो कुछ महापुरुषों की किताबों को भी पढ़ सकते हैं, जिससे आपका ध्यान पूरी तरह से उस तरफ से हट जाए और आप लोग सिर्फ और सिर्फ अपने ध्यान और अपने फोकस को इन 40 दिनों के संकल्प के ऊपर रखें।
दोस्तों, जैसे ही आप लोगों का एक हफ्ता गुजरेगा वैसे ही आप लोगों के शरीर और आपके मन में आप लोग खुद से ही एक नई चेतना और ऊर्जा को महसूस करने लगेंगे। जैसे ही आप लोगों के 20 दिन पूरे होंगे तब आप लोगों के अंदर पूरी तरह से चेंजेस होने लगेंगे। आप लोगों का ध्यान भूल कर भी उस और नहीं जाएगा। आप लोग देखेंगे कि आप लोगों की सोच पहले के मुकाबले काफ़ी अच्छी हो गई है। आपका कंसंट्रेशन और आपका फोकस अब पूरी तरह से बदल चुका है। इन 20 दिनों के पूरा होते ही आप लोगों को ये एहसास हो जाएगा कि जो आज तक आप लोग करते आए थे वो आप लोगों के लिए कितना नुकसानदेह था, उसने आपके शरीर को किस तरह से खोखला कर दिया था, आपकी ज़िंदगी को किस तरह से बर्बाद कर दिया था। दोस्तों, जैसे ही 40 दिन पूरे हो जाएंगे वैसे ही आप लोग इस चीज़ को अनुभव करेंगे कि अब आपके दिमाग की शक्ति का स्तर कई गुना बढ़ चुका है, अब आपकी कंसंट्रेशन पावर कई गुना बढ़ चुकी है, आपके चेहरे की चमक पहले के मुकाबले बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, आपके अंदर से एक ऐसे व्यक्ति का जन्म हुआ है जिस व्यक्ति को आज तक आप लोग नहीं जानते थे। लोग आपकी प्रतिभा और आपकी पर्सनैलिटी को देख करके एकदम से आश्चर्यचकित हो जाएंगे। आप एक ऐसे इंसान हो जाएंगे जिसकी रचनात्मकता और जिसकी क्रिएटिविटी को देख करके हर कोई दंग रह जाएगा। आपके चेहरे पर एक अलग ही नूर होगा। जहां आप लोग पहले थोड़ा सा काम करते ही थक जाते थे और आपके अंदर चिड़चिड़ाहट भर जाती थी, वहीं आप लोग अब बिना थके अपने काम को लंबे समय तक कर पाएंगे। आपके अंदर से किसी भी प्रकार की ना ही तो चिड़चिड़ाहट होगी और ना ही आपके अंदर किसी भी प्रकार का क्रोध होगा। दोस्तों, यकीन मान के देखिए, अगर आप लोग इस 40 दिनों के संकल्प को पूरा कर लेते हैं तब आपकी ज़िंदगी पूरी तरह से बदल जाएगी और आपको पता भी नहीं लगेगा कि कब आप लोग अपनी इस गंदी आदत से बाहर आ गए जो कि आपके शरीर और आपके जीवन को पूरी तरह से बर्बाद कर रही थी। दोस्तों, अगर आपका भी कोई ऐसा दोस्त है जो कि इस गंदी आदत से परेशान है और अपने नीचे का गिटार बजाता रहता है, तब आप लोगों को बिना झिझक इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना चाहिए, क्योंकि आप लोग कुछ भी गलत शेयर नहीं कर रहे हैं, बल्कि आप लोग एक ऐसी चीज़ और ऐसी जानकारी को साझा कर रहे हैं जो कि आपके दोस्त या फिर आपके किसी भी जानने वाले के जीवन को पूरी तरह से बदल सकती है और उसके जीवन को बर्बाद होने से बचा सकती है। इसीलिए आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें।